नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक त्रिभुज ABC का क्षेत्रफल तिरसठ वर्ग यूनिट है। दो समांतर रेखाएँ DE FG इस प्रकार खींची गई है कि यह AB तथा AC को तीन बराबर भागों में बांटती है। मैंने क्या किया, एक ट्रायंगल बनाई, ये ट्रायंगल है, ठीक है, ये ए है, ये बी और सी। तो दो समांतर रेखाएँ DE और FG इस प्रकार खींची गई है जो AB और AC को तीन बराबर भागों में बांटती है। तो तीन बराबर भाग मैंने कर लिए और AB के भी तीन बराबर भाग, ठीक है, तो इनको मिला दिया, ठीक है। नाम रखे हैं DE और FG, ठीक है, DE और FG, AB और AC को ये आएगा, सॉरी DE FG, ठीक है ना, DE AB को और FG AC को तीन बराबर भागों में बांटते हैं। तो चतुर्भुज DEFG का हमें एरिया निकालना है, देखिए इसका बीच वाली का, ठीक है, वो क्या रहेगा, आप याद रखें जब भी इस तरह की कोई कंडीशन हो तो बीच वाले का जो एरिया होता है वो पूरे एरिया का वन थर्ड होता है। तो पूरा एरिया तो तिरसठ दिया हुआ है, ठीक है, हमें तो बीच वाला निकालना है, तीन से भाग कर दीजिए तो आएगा ट्वेंटी वन यूनिट स्क्वायर, ठीक है ना। तो option C is the right answer.